अगर दिन की शुरुआत हेल्दी नाश्ते से हो तो पूरे दिन भर शरीर में एनर्जी बनी रहती है। इस मामले में ओट्स एक ऐसा आहार है जो स्वादिष्ट भी है और पौष्टिक भी। इसमें कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। ओट्स का सेवन शरीर को पोषण देने के साथ साथ कई तरह की बीमारियों से बचाने में मदद करता है। इसका सेवन उन सभी बीमारियों को दूर रखता है जो किडनी में खराबी का कारण बन सकती हैं। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment in India में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी सारी जानकारी देते हैं। हम अपनी वीडियोस में किडनी में होने वाली समस्या से लेकर किडनी के आयुर्वेदिक उपचार के बारे में भी आपको बताते हैं। साथ ही किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आप कौन से आहार का सेवन कर सकते हैं इसकी जानकारी भी देते हैं। ऐसे ही हम एक खास विषय के साथ आपके सामने आए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि ओट्स खाना किडनी के मरीजों के लिए क्यों वर्जित होता है। जिनकी किडनी स्वस्थ है उनके लिए ओट्स का सेवन कैसा है इसकी जानकारी भी आपको देंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए बढ़ते हैं अपने विषय की तरफ और जानते हैं किडनी मरीज ओट्स का सेवन क्यों नहीं कर सकते। ओट्स में protein, fat, carbohydrate, fibre, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium और जिंक पाया जाता है जो आपको स्वस्थ रखने में सहायता करता है, क्योंकि ओट्स शरीर में इन सभी चीज़ों की पूर्ति करते हैं। अगर हम बात किडनी के मरीजों की करें तो ओट्स का सेवन किडनी के मरीजों को वर्जित होता है। अगर किडनी खराबी के कारण की बात की जाए तो किडनी तब खराब होती है जब आप अधिक मात्रा में protein, calcium, vitamins, sodium, carbonate, phosphorus और कार्बोहाइड्रेट जैसे खाद्य पदार्थ का सेवन करते हैं। इन सभी पोषक तत्वों का सेवन आपको स्वस्थ रखता है, लेकिन अगर इन आहारों को ज़रूरत से ज़्यादा लिया जाए तो ये किडनी को डैमेज करने का कारण बनते हैं। ओट्स में ये सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं। ओट्स में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में होता है, जिसको डैमेज किडनी जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर पाती और इससे किडनी में ज़्यादा खराबी आ जाती है। इसी कारण किडनी के मरीजों को आहार में ओट्स का सेवन वर्जित होता है। जिनकी किडनी स्वस्थ है और वो अपनी किडनी को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो इसके लिए वो अपने आहार में ओट्स को शामिल कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि ओट्स के ऐसे कौन से फायदे हैं जो किडनी को डैमेज होने से बचाते हैं। ओट्स का सबसे पहला फायदा है कि ये उच्च रक्तचाप की समस्या को दूर रखता है। ओट्स में घुलनशील फाइबर पाया जाता है जो रक्तचाप को कंट्रोल करने में सहायक होता है। जो लोग ओट्स का सेवन करते हैं उनका ब्लड प्रेशर सामान्य बना रहता है। इससे उनकी किडनी में खराबी आने की संभावना कम हो जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किडनी में खराबी आने का एक प्रमुख कारण उच्च रक्तचाप की समस्या भी होता है। जब आप ऐसे आहार लेते हैं जिसका सेवन आपके शरीर में टॉक्सिन्स की मात्रा को बढ़ा देता है तो इस वजह से किडनी अपना काम सही तरह से नहीं कर पाती और ब्लड गाढ़ा हो जाता है। ऐसे रक्त को किडनी बार बार फिल्टर करती है तो इस कारण किडनी डैमेज होती है। साथ ही गाढ़ा रक्त जब हार्ट में पहुंचता है तो हार्ट उसको सही तरह से पंप नहीं कर पाता, जिसके कारण हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत होती है।
इसके लिए ओट्स एक अच्छा विकल्प है जो आपके रक्तचाप को सामान्य रखता है। ओट्स का अगला फायदा है कि ये डायबिटीज के खतरे को दूर रखता है। ओट्स में फाइबर का अच्छा स्रोत पाया जाता है जो डायबिटीज के खतरे से आपको दूर रखता है। फाइबर में बीटा ग्लूकोन नामक सब्सटेंस होता है जो ब्लड में शुगर के स्तर को कम करके इंसुलिन के प्रभाव को सक्रिय करने का काम करता है। ओट्स के सेवन से रक्त में शुगर की मात्रा संतुलित रहती है जो डायबिटीज के लिए अच्छी होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ओट्स का सेवन किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करता है। जब आप डायबिटीज के खतरे से दूर रहते हैं तो इससे किडनी प्रभावित होती है। ओट्स का अगला फायदा है कि आपको हार्ट की तकलीफों से दूर रखता है। अगर आप नियमित मात्रा में ओट्स का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम होता है, जो हार्ट को स्वस्थ रखने के लिए मददगार साबित हो सकता है। ओट्स में प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है। साथ ही यह आपको हार्ट की परेशानियों से भी बचाता है। इसके साथ ही ओट्स का नियमित सेवन कैंसर जैसी गंभीर समस्या से आपको बचाता है। ओट्स में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी गुण कैंसर को बढ़ावा देने वाले सेल्स को कम करते हैं और अच्छे सेल्स को बनाए रखते हैं। इससे आप कैंसर जैसी गंभीर समस्या से दूर रहते हैं। ओट्स का सेवन आपके वजन को कम करने में सहायता करता है। ओट्स में पाए जाने वाला बीटा ग्लूकॉन आहार को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। साथ ही शरीर में एनर्जी बनाकर रखते हैं, जिससे जल्दी भूख नहीं लगती। इससे आप बार बार कोई आहार नहीं लेते और इससे वजन नियंत्रित रहता है। इसके अलावा ओट्स का सेवन इम्यून सिस्टम को मजबूत रखने में मदद करता है। ओट्स के सेवन से मैक्रोफेज और न्यूट्रोफिल, जो कि एक प्रकार के व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, ओट्स के सेवन से बढ़ते हैं। ये बैक्टीरिया, वायरस और फंगस संक्रमण को दूर रखते हैं। ओट्स का सेवन पेट की तकलीफ को दूर रखता है। ओट्स में calcium, potassium, vitamin B complex और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होते हैं, जो नर्वस सिस्टम को स्वस्थ रखते हैं। इससे आप पेट की तकलीफ से बचे रहते हैं। साथ ही ये डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। ओट्स में कैल्शियम, प्रोटीन, मैग्नीशियम और सिलिकॉन की अच्छी मात्रा होती है, जो बोन्स के लिए फायदेमंद होती है। ओट्स का सेवन बोन्स को मजबूत बनाने में किडनी की मदद करता है। किडनी का एक काम बोन्स को मजबूत बनाने का भी होता है। ये है ओट्स के कुछ फायदे जिनका सेवन किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करता है। ध्यान रहे कि किडनी के मरीज इसका सेवन ना करें, क्योंकि ये उनके लिए हानिकारक हो सकता है। अगर आप किडनी की समस्या से बचना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने आहार में बदलाव करें। अपनी डाइट में सिर्फ उन चीज़ों को शामिल करें जिसका सेवन किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करता हो। साथ ही आप अपनी किडनी को स्वस्थ रखने के लिए अपने जीवन में योग और आयुर्वेद को भी शामिल करें। जिन लोगों को किडनी में कोई भी समस्या है वो अपने जीवन में आयुर्वेदिक उपचार को शामिल कर सकते हैं। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी की सारी समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मा आयुर्वेदा का उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। यहाँ आपको सफल इलाज के साथ साथ बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है।
अगर आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अपने विचार और सुझाव भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर मिलूंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, क्या नाम है पेशेंट का?
Mister C P Srivastava,
C P Srivastava. कहाँ के रहने वाले हैं?
Jhansi.
Jhansi, M P से आए हैं, यू पी, झांसी यू पी, ठीक है।
ना ना यू पी।
तो जब आए थे उस समय क्या क्या दिक्कत आ रही थी आपको?
अ, जब मैं आया था तब उनको इशू ये था कि पैरों में स्वेलिंग थी, नीचे पूरा पैरों में, अ, कमर के नीचे पूरा स्वेल था उनका, और सांस चलने में, सांस लेने में उन्हें प्रॉब्लम हो रही थी, इश्यूज आ रहे थे।
हम्म
बाकी वॉमिट वगैरह भी कभी कभी फील होता था उनको, तो मतलब काफ़ी अनईजी थे।
ओके, अनईजीनेस बॉडी में, ओके।
हम्म तो बट अभी क्या है, अभी तो काफ़ी चेंजेस है फिजिकली उनमें, स्वेलिंग कम हो गई है, वॉमिट का इशू नहीं है, अभी उनकी तरफ से कोई कंप्लेंट नहीं है।
कंप्लेंट नहीं है।
हाँ,
बताएं बताएं कुछ बता रहे थे, कंप्लीट कीजिएगा एक बार।
फिजिकली तो कोई कंप्लेंट नहीं है, बट बस यही है कि फिजिकली
कंप्लेंट नहीं, कंप्लेंट नहीं, फिजिकली बिल्कुल फिट है। जैसे पहले वॉमिटिंग आ रही थी, स्वेलिंग बहुत ज़्यादा थी इनके पैरों में जब आप, अभी स्वेलिंग आ रही है इनको,
हाँ, स्वेलिंग ज़्यादा थी। नहीं, अभी तो नहीं है स्वेलिंग,
और क्रिएटिनिन लेवल भी इनका पहले इंक्रीजिंग पैटर्न में चल रहा था और इनके पैरामीटर्स भी थोड़े गड़बड़, फिजिकली बहुत अच्छे चेंजेस आपको नज़र आएंगे। और जैसे इनको दिक्कत जो जो हो रही थी वो सारी अब सबसाइड हो चुकी है। तो झांसी में आपने जो जो दिखाया था इनको, तो नेफ्रोलॉजिस्ट ने क्या बताया था आपको?
कह सकते हैं। इतना नेफ्रो का कोई एलोपैथिक ट्रीटमेंट ज़्यादा चला नहीं। एक्चुअल में उनको इशू शुरू हुआ था कार्डियो का, तो उस टाइम पे एडमिट रहे मैक्स में, उनका ट्रीटमेंट चला, कार्डियो का ज़्यादा चला, नेफ्रो का इतना नहीं चला उनका।
ओके,
नेफ्रो के लिए फिर कार्डियो के लिए भी इतना कुछ नहीं, वो डायबिटीज़ की वजह से उनको तो कभी अब ये पोटेशियम सोडियम इंक्रीज होना, ये सब ज़्यादा इश्यूज आ रहे थे, तो वो फिर धीरे धीरे नेफ्रो में दिक्कत आने शुरू हो गई।
कार्डियो में क्या प्रॉब्लम आई थी? ओके ओके
तो वहाँ पे हमने कुछ स्टार्टिंग में इनिशियली ट्रीट कराया था, ट्रीटमेंट करवाया था, बट सेटिस्फेक्शन नहीं था वहाँ पे।
ओके
तो फिर उसके बाद फिर एक थी वहाँ पे एक doctor, doctor Salman, Cooper Salwan, if you know her, Max hospital में, तो वो थी कार्डियो की, बट अच्छी नॉलेजेबल हैं वो, क्योंकि हेड है वहाँ की, तो उन्होंने काफ़ी अच्छे से गाइड किया क्या मेडिसिन वगैरह, तो काफ़ी करीब दो तीन साल उनके उनसे चला है, उनके अंडर ट्रीटमेंट चला है।
okay okay अच्छा
फिर नेफ्रो का उन्होंने बोला, जब उनके उनको थोड़ा सा लगा कि नेफ्रो की ज़रूरत है कि आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए, तो उन्होंने बोला कंसल्ट करने के लिए। फिर एक दिन मेरे पापा एक्चुअल मॉर्निंग में वॉक करने जाते थे, तो वहाँ पे कोई आपके एक्स पेशेंट रहे होंगे, हाँ, तो उन्होंने बताया था, फिर आपको वहीं से रेफ़र किया, उन्हीं से रेफरेंस मिला था।
अच्छा अच्छा अच्छा
तो फर्स्ट टाइम मैं जब आपके पास विजिट किया था तो ये सब जो मैंने इश्यूज़ बताए ये सब थे उनको, बट उसके बाद फिर काफ़ी इम्प्रूवमेंट अभी फील हुआ है, बट फिजिकली कहूँगा मैं, I talk about the results.
हम्म Physical improvement. बाकी creatinine वगैरह भी जो है इनका पहले इंक्रीजिंग पैटर्न में था, अभी वो स्टेबल है एंड स्लाइटली वो भी इम्प्रूवड ही है। अच्छे से फॉलो करा है इन्होंने सब चीज़ें, और फिजिकल लेवल पे यूरेमिक सिम्टम्स जो है जो बहुत ज़्यादा अनईजीनेस बॉडी में क्रिएट कर रहे थे, उन सब चीज़ों में इनको इंप्रूवमेंट्स आनी शुरू हो चुकी हैं। कह सकते हैं कि सब चीज़ों में बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट्स आती हैं अगर आप लग के सब चीज़ें फॉलो करते हैं उस प्रकार से। तो stop kidney dialysis.
हमारा पता है G twenty N D M one, plot number B two three four, opposite N I M S, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi one one zero zero three four. हमारे फोन नंबर्स हैं zero nine eight seven one seven one two zero five zero, zero double one four two six four four two seven four. हमारी ईमेल आईडी है doctor at Karma Ayurveda dot com. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot Karma Ayurveda dot com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।